नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हिमांशु त्रिवेदी और स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel पर। तो जैसा कि आपने मेरी प्रीवियस क्लास देखी होंगी, उनमें हमने डिस्कस किया था कि Conditional sentence type first और Conditional sentence type second. देखिए, आज की जो क्लास होने वाली है वो Conditional सेंटेंस की फाइनल क्लास होने वाली है। इस क्लास में हम Conditional सेंटेंस पार्ट फर्स्ट से लेके सारे के सारे Conditional सेंटेंस में क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। यदि आपने वो दो क्लास नहीं भी देखी है तो आप इस क्लास से आसानी से क्वेश्चन बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम चलते हैं अपने मेन टॉपिक पर, Conditional सेंटेंस। जो हमारी पुरानी क्लास थी उनका भी मैं आज रिवाइज करा देता हूँ। देखिए, Conditional सेंटेंस, अब देखिए बात ये आती है कि Conditional सेंटेंस क्या होते हैं। तो आपने एक मीनिंग सुना होगा, यदि कंडीशन बनती है तो मैं वहाँ पर जाऊँगा, यदि ये कंडीशन होती है तो मैं यह काम करूँगा। आपने ये सोच अपने घर वालों से भी सुना होगा या आपने खुद भी बोलते होंगे कि यदि कंडीशन बनेगी तो मैं वहाँ पर जाऊँगा या कुछ काम करूँगा। तो देखिए यहाँ पर कंडीशनल का सेम वही टाइप है कि देखो, जब भी किसी एक कार्य का होना, किसी एक कार्य का होना दूसरे कार्य पर निर्भर करता है। जैसे कि किसी भी एक कार्य का होना, एक कार्य का होना दूसरे कार्य पर निर्भर करे, दूसरे कार्य पर निर्भर करे, निर्भर करे। ठीक है, अब वो कैसे निर्भर करे, बात आती है ना कि एक कार्य का होना दूसरे कार्य पर निर्भर करे। अब जैसे कि मैं बोलूं कि यदि मैं राजा बन जाऊं तो क्या कर दूं, अपनी प्रजा के सारे के सारे कर माफ कर दूं। मतलब कंडीशन बन रही है, वो बन तो सकता नहीं है, लेकिन यदि बन गया तो वो क्या कर देगा, प्रजा के सारे के सारे कर माफ कर देगा। यदि मैं बोलूं कि यदि मैं भोपाल जाऊंगा तो तुमसे मिलूंगा। अब देखो यहाँ पे भी कंडीशन बन रही है, यदि मैं भोपाल गया, यदि मैं भोपाल गया या फिर कोई भी सिटी पे गया तो तुमसे मिलूंगा, यदि मैं नहीं जा पाया कोई कंडीशन की वजह से तो मैं वहाँ पे तुमसे नहीं मिल पाऊंगा। तो देखिए Conditional सेंटेंस को आपको डेफिनेशन लिखना है तो आप डेफिनेशन लिख लीजिए कि एक कार्य का होना दूसरे कार्य पर निर्भर करता है, उसे हम कौन से सेंटेंस बोलते हैं, उसे हम Conditional सेंटेंस बोलते हैं। ठीक है, मैं बोलता भी चलता हूँ, आप साथ में लिखते भी चलिए, तो देखना इसी वीडियो में आपके कैसे डाउट क्लियर हो जाएंगे। हम किरण का सॉल्यूशन इसी वीडियो में कराऊंगा कि जो Conditional सेंटेंस के क्वेश्चन आए थे वो आप पर बन पाएंगे या फिर नहीं बन पाएंगे। ठीक है, लेकिन आपको क्या रखना है, 30 मिनट या फिर 45 मिनट पेशेंस रखना है और वीडियो को जो मैं हर वर्ड बोलूँ उसे ध्यान से पकड़ना है, ठीक है। तो देखो, एक कार्य का होना दूसरे कार्य पर निर्भर करे उसे हम क्या बोलते हैं, Conditional sentence बोलते हैं। कैसे निर्भर करे, जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब मैं बोलूँ कि यदि सारे लोग ईमानदार हो जाए तो करप्शन कैसा हो जाए, मिट जाए। कंडीशन क्या बन रही है, यदि सारे लोग क्या हो, ईमानदार होंगे जब भी करप्शन मिटेगा। यदि ईमानदार ही नहीं होंगे तो करप्शन मिटेगा क्या? तो पहले ईमानदार होना क्या कंडीशन बननी चाहिए, जब जाके हमारा रिजल्ट सामने आ पाएगा, ठीक है। अब देखिए, Conditional सेंटेंस को हम तीन पार्टों में पढ़ते हैं। कितने पार्टों में पढ़ते हैं? तीन पार्टों में पढ़ते हैं मेन फोकसली। और एक और दूसरा आ जाता है जीरो Conditional टाइप। देखो जीरो कंडीशन में तो देखो बिल्कुल जीरो की जीरो कंडीशन बनती है। जैसे कि यदि मैं बोलूँ कि यदि मैं 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी को गर्म करूँ तो वो उबलने लगेगा। अब इसमें कोई कंडीशन वाली बात है क्या? वो तो सिंपल सी बात है, सार्वजनिक सत्य है। तो ये आ जाता है अपना 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे। यदि मैं बोलूँ कि यदि मैं बारिश में खड़ा हो जाऊंगा तो मैं भींग जाऊंगा। अब इसमें कोई कंडीशन वाली बात हो रही है क्या? बारिश में यदि मैं खड़ा होऊंगा तो भीगूंगा ही ना। बताइए, यदि कोई इंसान बारिश में खड़ा होगा बारिश होते हुए तो वो भीगेगा ही ना कि नहीं भीगेगा? उसमें जादुई शक्ति हो जाएगी, उसका पूरा ही पूरा आवरण कवर हो जाएगा, वो भीगेगा नहीं, भीगेगा ना वो भी, ठीक है। और यदि हम 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे बर्फ जम जाती है तो ये भी सही है, सार्वजनिक बात है। जो बिल्कुल सत्य बात है ना, उनके लिए कौन सा अपना Conditional टाइप फॉलो होता है, जीरो Conditional टाइप। ये सारे के सारे एग्जाम्पल मैं आपको हिंदी में दूंगा, आपको English में भी ट्रांसलेट करना है, ठीक है, इसी वीडियो में। अब देखिए, Conditional सेंटेंस टाइप फर्स्ट में क्या जाता है, अपने प्रेजेंट की बात की जाती है। इसमें क्या कंडीशन बनती है, प्रेजेंट से रिलेटेड कंडीशन बनती है। जैसे कि यदि मैं कहाँ पे जाऊँगा, यदि मैं भोपाल आऊँगा तो तुमसे मिलूंगा, मतलब दोनों फ्यूचर एक्शन की बात की जा रही है। अभी आया नहीं हूँ, क्या करूँगा, मिलूँ, आऊँगा जब तुमसे मिलूंगा। या फिर दूसरा एग्जाम्पल मैंने बताया था कि यदि इंडिया के सारे के सारे लोग क्या हो जाएं, ईमानदार हो जाए तो करप्शन अपने यहाँ पे मिट जाएगा। मतलब इसमें भी कंडीशन हो रही है, पहले ईमानदार होना जरूरी है, जब जाके क्या होगा, करप्शन मिटेगा। अब जो Conditional सेकेंड टाइप सेकेंड में होगा अपना पास्ट वाला, कि यदि इंडिया के सारे लोग ईमानदार हो जाते तो करप्शन क्या हो जाता, मिट जाता। यदि मैं भोपाल आता तो तुमसे मिलता। मतलब इसमें कौन से एक्शन की बात हो जाती, पास्ट की। और एक और जो थर्ड कंडीशन, जैसे कि आपने पढ़ा होगा if had बराबर वुड हैड, वुड have, है ना। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखिए, इन्हीं से रिलेटेड हम सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। इसको बारी बारी से पढ़ने वाले हैं कि Conditional सेकंड टाइप फर्स्ट क्या होता है, सेकंड क्या होता है और थर्ड क्या होता है। जीरो से तो आप भलीभांति परिचित होंगे तो आप आराम से बता सकते हैं, ठीक है। अब देखिए, मान के चलो Conditional सेंटेंस टाइप 0 की यदि हम बात कर लेते हैं, आप हेडिंग डालिए Conditional sentence type 0। तो देखिए Conditional सेंटेंस टाइप 0 मैंने यहाँ पर लिख रखा है, आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। क्योंकि आपकी यदि मैं यहाँ पर सामने लिखवाऊंगा तो आपका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट होगा और आपकी वीडियो लंबी बन जाएगी, तो आप सोचोगे आप स्किप करने की सोचोगे इसे, ठीक है। तो देखिए Conditional सेंटेंस टाइप 0 में क्या रहता है, इफ और व्हेन से स्टार्ट होता है कोई भी सब्जेक्ट, कंडीशन बनती है ना तो इफ और व्हेन से स्टार्ट करते हैं। इसके बाद जो स्ट्रक्चर रहता है अपना प्रेजेंट इंडेफिनिट, मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में SES लगता है, मतलब वर्ब की फिफ्थ फॉर्म आती है। और सेकंड सेंटेंस भी काय में रहता है अपना प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है। जैसे कि मैं बोलूँ कि अगर मैं बारिश में खड़ा हो जाऊँ या खड़ा होता हूँ तो भीग जाऊँगा। अब ये तो सिंपल सी बात है ना, यदि मैं खड़ा होता हूँ इसमें कोई कंडीशन बन रही है क्या बताइए? यहाँ पर कोई कंडीशन वाली बात हो रही है क्या? नहीं हो रही यहाँ पर कोई कंडीशन वाली बात। यदि खड़ा होऊंगा तो भीगूंगा ही, ये तो क्लियर सी बात है। तो देखिए if I stand in rain I get rain, मतलब मैं क्या हो जाता हूँ, भीग जाता हूँ, ठीक है। यदि मैं बात करूँगी अगर लोग ज़्यादा खाते हैं तो वह मोटे हो जाते हैं, ये भी बिल्कुल सही बात है, कंडीशन थोड़ी है। यदि आप मान के चलो दिन रात खा ही जा रहे हो, खाए जा रहे हो, सोए जा रहे हो, तो आप क्या फिट रहोगे क्या? आप में चर्बी भर जाएगी, आप मोटे हो जाओगे। तो देखिए ये भी बिल्कुल सही बात है। People get fat if when they eat excessively, मतलब लोग क्या हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं जब वो क्या करते हैं, ज़्यादा खाते हैं। उसी प्रकार से यदि मैं बात करूं if you heat water above 100 degree centigrade, यदि आप पानी को 100 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर उबालते हो तो वो क्या होने लगता है, उबलने लगता है। अब कंडीशन थोड़ी बनेगी, यदि आप 100 डिग्री सेंटीग्रेड से उबालोगे तो क्या उबल भी सकता है और नहीं भी उबल सकता, वो तो उबलेगा ही पानी, कंडीशन वाली थोड़ी ना बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। वहीं यदि बात की जाए कि if I leave ice in the sunlight it boils, यदि आप धूप में है ना, किसको, बर्फ को रख दोगे तो क्या होगा बताइए? धूप को, बर्फ को धूप में रख दोगे तो क्या होगा, वो पिघलने लगेगी। क्या कंडीशन बनेगी बताइए? कुछ कंडीशन बनेगी कि नहीं पिघलेगी वो? मान के चलो कभी पिघलेगी नहीं। जब इंसान पिघल जाते हैं धूप में, आपने देखा होगा गर्मियों में, फिर तो बर्फ से तो मामूली सी बात है ना। तो देखिए if I leave ice in sunlight it boils. तो आपको Conditional सेंटेंस टाइप 0 तो समझ में आ गया होगा और बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पे सिंपल सी कंडीशन, मतलब यहाँ पे कंडीशन बने कंडीशनल, यहाँ पे कंडीशन नहीं बने जीरो कंडीशनल, बस, ठीक है। आप अपने आप पे भी अप्लाई करके देख सकते हो इसको, जहाँ पे आपकी कंडीशन बन रही है वो कंडीशनल है और जहाँ पे आपकी कंडीशनल नहीं बन रही है वो कंडीशनल नहीं है। अब देखिए Conditional सेंटेंस टाइप फर्स्ट की बात की जाए तो देखिए उसमें मैंने अभी बताया था कि Conditional सेंटेंस टाइप फर्स्ट में क्या होता है। इसमें तो फ्यूचर एक्शन की बात की जाती है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था यदि मैं भोपाल जाऊंगा तो तुमसे मिलूंगा, ठीक है। देखिए इसका स्ट्रक्चर आप लिख लीजिए क्या होता है। सबसे पहले if और व्हेन से तो स्टार्टिंग होती है इसकी, इसके बाद सब्जेक्ट क्या रहता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इसके बाद क्या आता है उसमें वर्ब की या तो वर्ब की फिफ्थ फॉर्म आएगी, इसके बाद क्या आएगा अपना ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। और इसके बाद जो सेकंड सेंटेंस होगा वो subject plus will oblique shall, देखो यहाँ पे मॉडल भी आ सकता है, मॉडल भी आ सकता है, can, could, may, might, must का भी यूज किया जा सकता है। और इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट, ये आप यहाँ से लिख सकते हो। सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, मतलब प्रेजेंट इंडेफिनेट और कौन सा इंडेफिनेट, फ्यूचर इंडेफिनेट। अब आप मुझे बताइए कि कैसे होगा। जैसे कि मैं बोलूँ कि अगर मैं भोपाल जाऊंगा तो तुमसे मिलूंगा, तो तुमसे मिलूंगा, तुमसे मिलूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे कंडीशन बन रही है क्या बताइए, यदि मैं भोपाल जाता हूँ या जाऊँगा तो तुमसे मिलूंगा, यदि नहीं गया तो नहीं मिलूंगा। तो देखिए if you when start होंगी, if I go to Bhopal, और क्या होगा, मैं तुमसे मिलूंगा, I will meet you, मैं तुमसे मिलूंगा। यदि देखो, यदि सारे लोग ईमानदार हो जाएं, जैसे कि यदि सारे लोग ईमानदार हो जाएं, कौन हो जाएं, ईमानदार हो जाएं, तो करप्शन मिट जाएगा, करप्शन मिट जाएगा, ठीक है। तो देखिए सारे लोग, तो if all the people become honest, corruption will surely finished, ठीक है। यदि सारे लोग कैसे ही हो जाए, ईमानदार हो जाए, तो करप्शन कैसे हो जाएगा, मिट जाएगा। यदि मैं बोलूँ यदि मैं वहाँ जाऊँगा तो वापस यहाँ पर वापस नहीं आ पाऊँगा, कृष्ण भगवान बोलते थे ना कि राधे मैं यदि वहाँ पर गया तो मैं यहाँ पे वापस नहीं आ पाऊँगा। जैसे बोलूँ यदि मैं जाऊँगा तो वापस नहीं आ पाऊँगा, नहीं आ पाऊँगा। तो देखो if I go I will, shall भी लगा सकते हैं, I shall not come back या फिर रिटर्न, कम बैक here, ठीक है। तो यदि मैं वहां पर जाऊंगा तो यहाँ पर क्या नहीं आ पाऊंगा। अब देखिए यहाँ पे दो फ्यूचर एक्शन की बात की जा रही है, आपको लगेगा कि यहाँ पे भी फ्यूचर आ रहा है, यहाँ पर भी फ्यूचर आ रहा है, ठीक है, दोनों साइड ही फ्यूचर आ रहा है अपन, लेकिन क्या कर रहे हैं यहाँ पे एक में तो प्रेजेंट इंडेफिनिट लगा रहे हैं और दूसरे में फ्यूचर टेंस लगा रहे हैं, ठीक है। तो आप एक रूल लिख लीजिए, जब भी किसी दो फ्यूचर एक्शन की बात की जाए तो लिखिए, नोट डाल के लिखिए आप, क्या लिखोगे, जब दो फ्यूचर एक्शन की बात की जाए, किसकी बात की जाए, एक्शन की बात की जाए, बात हो तो if, when, unless, until, before, after, in case, in case of, ठीक है। तो इनसे यदि सेंटेंस की स्टार्टिंग हो तो इसके बाद वाला सेंटेंस काय में रहता है अपना, प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है। तो लिख लीजिए इसके बाद वाला, इसके बाद वाला काय में रहता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है, और सेकंड वाला काय में रहता है, इसके बाद प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है, और सेकंड काय में रहता है, जो सेकंड वाला रहता है वो काय में रहता है अपना, फ्यूचर में रहता है, फ्यूचर इंडेफिनिट में रहता है, इंडेफिनिट में रहता है, ठीक है। तो देखिए यदि इनसे स्टार्टिंग हो, अब देखिए यहाँ पे इफ से स्टार्टिंग हो रहा है तो ये काय में है अपना, प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। यहाँ पे देखिए सेकंड वाले सेंटेंस में यहाँ पे स्टार्टिंग, ये भी काय में प्रेजेंट इंडेफिनिट में, ये दूसरे वाला काय में पहुंच गया अपना, फ्यूचर इंडेफिनिट में पहुंच गया। तो एक वाला ये रूल यहाँ पे भी आप लिख सकते हो, यदि दो फ्यूचर एक्शन की बात की जाती है, दोनों में फ्यूचर एक्शन की बात की जा रही है और सेंटेंस किससे स्टार्टिंग हो, if, when, unless, until, before, after, in case, यदि इनसे स्टार्टिंग हो तो इसके बाद वाला, इसके जस्ट बाद वाला सेंटेंस काय में होगा अपना, प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो तो इफ से स्टार्टिंग है, इन केस भी लिख देता तो भी ये वाला सेंटेंस काय में होता, प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता। कब होता है, जब फ्यूचर एक्शन की बात की जा रही है, जाऊंगा, मैंने आपको बताया था ना फ्यूचर एक्शन क्या होता है, फ्यूचर टेंस क्या होता है। यहाँ पे देखो फ्यूचर टेंस, अभी तो गया नहीं हूँ, फ्यूचर में मिलूंगा, तो फ्यूचर की बात हो रही है, ठीक है। ये हो जाता है अपना Conditional sentence type first, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए Conditional sentence type second की बारे में बात करते हैं तो ये क्या होता है। देखिए Conditional sentence type second में मैंने आपको बताया था क्या इसमें प्रेजेंट की बात होती है Conditional sentence type first में, और कंडीशनल सेकंड टाइप सेकंड में पास्ट की बात हो जाती है। काय की बात हो जाती है, पास्ट टेंस की बात हो जाती है। तो आप लिखिए Conditional sentence type second में सबसे पहले क्या आएगा, इफ या व्हेन आएगा इसके स्ट्रक्चर में, इसके वर्ब की सेकंड फॉर्म आएगी। जैसा कि हम जानते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज की जाती है, वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज की जाती है, और उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। Conditional sentence type second की बात की जा रही है, आपने फर्स्ट लिया होगा सेकंड की। इसके बाद क्या आता है, सब्जेक्ट। अब हम बिल्कुल पता है काय में बदलेंगे, वुड में बदलेंगे, subject plus would plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। आपको इतना याद रखना है।
क्या याद करना है, if when subject verb की second form object subject would will की जगह अपन ने क्या कर देते हैं, आप पता होगा पास्ट में अपन बिल को काय में बदल देते हैं, वुड में बदल देते हैं, कैन को काय में बदल देते हैं, कुड में बदल देते हैं, ठीक है, सेल को काय में बदल देते हैं, शुड में बदल देते हैं। तो देखिए जो पास्ट वाली चीज़ है हमको काय में बदल लेंगे, पास्ट टेंस में। जैसा कि मैंने आपको टेंस में बताया था, ये आपने टेंस की क्लासेस नहीं देखी हैं तो आपको टेंस की क्लासेस पहले देखना चाहिए, ठीक है। अब देखिए यदि बात करूँ वही अभी मैंने जो स्ट्रक्चर काय में लिए थे, प्रेजेंट में लिए थे, अब मैं इनको मान के चलो काय में कर देता हूँ, पास्ट में कर देता हूँ। भोपाल, यदि मैं भोपाल जी वाले सेंटेंस, ठीक है, तो इसके और अच्छे समझ में आ जाएगा। जैसे कि मैं लिखूँ यहाँ पे कि अगर मैं भोपाल जाता तो तुमसे मिलता, यदि मैं भोपाल जाता तो किससे मिलता, तुमसे मिलता। तो देखिए if I गो की जगह क्या हो जाएगा बताइए, यहाँ पे सिंपल सी बात है, गो की जगह क्या हो जाएगा, वेंट हो जाएगा। If I went to Bhopal, I will के स्थान पे क्या हो जाएगा बताइए, सेकंड कंडीशन में बिल के स्थान पे क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। सिंपल सी बात है, बिल के स्थान पे क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। इतना समझ में आ गया। पास्ट में अपन क्या कर देते हैं, पास्ट टेंस में बदल देते हैं, बस यही रहता है सिंपल। यदि सारे लोग ईमानदार हो जाते, अब यहाँ पे लोग हो जाते मतलब मैंने बताया था जिसके लास्ट में मात्रा के लिए आ जाए वो कौन सा टेंस रहता है, पास्ट इंडेफिनिट रहता है। तो करप्शन मिट जाता, मिट जाता। लेकिन Conditional sentence type first में क्या लिखा था अपन ने, मिट जाएगा। Conditional सेंटेंस में मिट जाएगा, लेकिन इसमें क्या लिखा है अपन ने, मिट जाता, ठीक है। सबसे पहले ये मिटा दूं, आपको देख के कंफ्यूजन हो रहा होगा, जो लास्ट में कुछ लोग ऐसा करते हैं कि बीच में से वीडियो देखने लगते हैं और फिर होते हैं कंफ्यूज, ठीक है। तो देखो अब सारे लोग ईमानदार, तो if all the people became का, बिकेम की सेकंड फॉर्म क्या रहती है, बिकेम, ठीक है। तो if all the people became honest, ये कौन सी वर्ब की सेकंड फॉर्म है, कौन सी फॉर्म है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है। देखिए ये वाली फॉर्म लिखी है मैंने यहाँ पर सेम, ठीक है। ऑन करप्शन, अब बताइए बिल के स्थान पर क्या हो जाएगा बताइए, यहाँ पे ये बिल लिख रहा है ना, बिल को काट के क्या हो जाएगा यहाँ पे, वुड हो जाएगा यहाँ पे, बस वुड, ठीक है। अब देखिए will surely finished, यदि मैं जाऊंगा, यदि मैं जाता, अब देखो इसमें क्या हो रही थी, Conditional सेंटेंस फर्स्ट में क्या हो रहा था, यदि मैं जाऊंगा, फ्यूचर की बात हो रही थी, लेकिन पास्ट सेकंड में क्या हो जाए, यदि मैं जाता तो वापस नहीं आ पाता, लेकिन मैं गया ही नहीं, लेकिन मैं क्या हो गया, गया ही नहीं, तो जाने वाली आने वाली कौन सी बात है। तो if I went, यदि मैं जाता, मतलब ये कौन सी वर्ब की कौन सी फॉर्म लिखी है, सेकेंड फॉर्म लिखी है, ठीक है। तो सेल के स्थान पर क्या हो जाएगा बताइए, आप मुझे आराम से बता सकते हो, वुड लिख सकते हैं अपन, शुड लिख सकते हैं, ठीक है।
देखिए वुड लिखना यहाँ पे बहुत ज़्यादा सही माना जाएगा, I would not come back here, ठीक है। विल के सामने अपन ने क्या कर दिया, वुड कर दिया। अब देखिए, अब कभी कभी आपने देखा होगा कि if I were, if he were वगैरह ये सारे के सारे सेंटेंस आपने पढ़े होंगे। तो लिखिए, नोट डाल के लिखिए, यदि पोस्ट काल्पनिक हो, यदि क्या हो, यदि पोस्ट काल्पनिक हो, काल्पनिक हो तब हम if I were, if he were, if she were, मतलब आप देख रहे हो चाहे एक वचन हो, चाहे दो वचन हो, चाहे बहुवचन हो, मतलब समझ रहे हो। तो उसके साथ हमें किसका यूज करना है, यदि पोस्ट काल्पनिक हो, जैसे कि यदि मैं राजा बन जाऊं तो प्रजा का कर क्या कर देता, माफ कर देता। यदि मैं राजा बन जाता, अब जो पोस्ट कैसी है बताइए, बना क्या वो राजा नहीं बना ना, तो वो राजा नहीं बना, मतलब पोस्ट कैसी है, काल्पनिक है, ठीक है। यदि मैं सबसे ज़्यादा, मैं बदसूरत था कोई इंसान और बोला कि यदि मैं सुंदर हो जाता तो बहुत इंजॉय करता, तो सुंदर हो जाता, मतलब पोस्ट कैसी है, कंडीशन कैसी है, काल्पनिक है। तो काल्पनिक को अपन क्या किससे दर्शाते हैं, वर से दर्शाते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँ he scolded me, he scolded me as if he was my teacher आएगा या ही वर my teacher आएगा, तो ही वर my teacher आएगा, ही वर my teacher. Teacher वह मुझे ऐसे डांटते हैं जैसे कि वो मेरे कौन हो, टीचर हो, लेकिन वास्तव में वो टीचर है क्या, नहीं है टीचर। तो इसलिए हमने ई के साथ भी किसका यूज़ किया, वर का यूज़ किया, ठीक है। अब आने वाले जो मैं हम एग्जाम्पल करेंगे ना, मैं इसमें ही सारे के सारे एग्जाम्पल करा दूँ तो आपको वीडियो थोड़ा सा लंबा और बोरिंग टाइप का लगेगा, लेकिन मैं अभी आपको क्या कराऊंगा, प्रीवियस ईयर के जो एग्जाम्पल आए थे, हमारी किरण के जो एग्जाम्पल आए थे, वह एग्जाम्पल मैं इसमें कराऊंगा, ठीक है। अब लिखिए, आप डालिए conditional sentence type third, conditional sentence type third. अब देखिए conditional sentence type second third में क्या होगा, आपने पढ़ा होगा इफ, पहले क्या आता है इफ और when, if या फिर when, if plus subject plus had. इसमें काई की बात होती है, फर्स्ट वाले में प्रेजेंट की बात हुई थी, दूसरे में काई की हुई थी पास्ट में, और इसमें पास्ट और पास्ट की बात हो जाएगी। If plus had plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। तो दूसरा वाला क्या हो जाएगा, subject plus would have plus verb की थर्ड फॉर्म और प्लस ऑब्जेक्ट। अब देखिए इसमें इस टाइप में भी बन सकता है, यहाँ पे हैड पहले आ सकता है, had plus subject plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट सेम, ये तो सेम ही रहेगा, subject would have plus verb की थर्ड फॉर्म और प्लस ऑब्जेक्ट। अब देखो इनमें से कोई सा भी स्ट्रक्चर आ जाए, हमें बस इतना याद रखना है, if had बराबर वुड have. क्या याद रखना है, if had बराबर क्या होता है अपना वुड have. गलती देखो if had की जगह will have कर देते हैं, तो इस टाइप में गलती आती है, तो गलती का भी हम देखो इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसे कि मैं बोलूँ कि if he had worked hard he would have passed. यदि वह क्या करता, यदि वह कठिन मेहनत करता तो वह क्या हो जाता, पास हो जाता। यदि वह कैसी करता, कठिन मेहनत करता तो वह कैसे हो जाता, पास हो जाता। यदि मैं तुमसे मिलता तो कैसे हो जाता, सफल हो जाता। अब देखो ये सारी की सारी सेंटेंस अपन काय में डिस्कस करेंगे, Conditional sentence टाइप थर्ड में। तो अब मैं आपको कुछ सेंटेंस बनाने के लिए दे रहा हूँ, आपको खुद बना के बताना है कि कौन सा टेंस काय में आएगा। यदि रुचि के पास कार होती तो वह आ जाती। आप खुद लिखिए और आपको काय में बनाना है, अपनी कॉपी में बना। यदि तुम चोर होते तो मैं तुम्हें पीट रहा होता। इसके बाद लिखिए, यदि राम मुझसे पूछेगा तो मैं उसे बताऊंगा। यदि राम मुझसे पूछेगा तो मैं उसे बताऊंगा। यदि सोमवार को बारिश होती तो मैं स्कूल नहीं जाता। यदि सोमवार को बारिश होती तो मैं स्कूल नहीं जाता। ये अगर मैं घर पहुंच गया होता तो तुम्हें फ़ोन करता। अब देखिए अगर मैं घर पहुंच गया होता तो तुम्हें फ़ोन करता, तो जो ये पहुंच गया होता, मैंने आपको पास्ट में क्या बताया था, पास्ट टेंस में क्या बताया था, लास्ट में अकेली मात्रा आती है, लेकिन दो दो सेंटेंस में यदि दिख जाते तो अपन काय में मानते हैं, पास्ट परफेक्ट में मानते हैं, और पास्ट परफेक्ट का मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। तो देखिए एक और लिखिए, अगर मैं तैरना जानता होता, तो ये भी काय में आएगा, ये भी अपने पास्ट परफेक्ट मतलब कंडीशन सेंटेंस टाइप थर्ड में आएगा। यदि मैं तैरना जानता होता तो मैं इसे डूबने से बचा लेता, तो मैं इसे डूबने से बचा लेता। देखिए ये वाला, यदि अगर मैं घर पहुंच गया होता, अगर मैं घर पहुंच गया होता। यदि गया अकेला आया तो अपन कायम है Conditional second sentence type second को फॉलो करते हैं, लेकिन गया होता तो अपन कौन सा थर्ड वाला फॉलो करेंगे। यदि मैं घर पहुंच गया होता तो तुम्हें कॉल करता। ठीक है, पास्ट और पास्ट की बात हो रही है यहाँ पे। तो देखिए अब यहाँ पे क्या होगा, if I had reached home I would have called you, मैं तुम्हें क्या करता, कॉल करता। यहाँ पे इसको अपन कैसे भी लिख सकते हैं बताइए। यहाँ पे had I reached home, इस टाइप में भी, दोनों में से कोई भी टाइप में आ जाए आपको इस टाइप में सुधार करना है। I would, इसके बाद have called you. ठीक है, इतना आपको Conditional sentence type first समझ में आ गया होगा, सेकंड समझ में आ गया होगा और थर्ड समझ में आ गया होगा। अब देखिए, अब हम करेंगे इसके एग्जाम्पल जो प्रीवियस ईयर में आए हुए थे। तो मैं यहाँ पे एग्जाम्पल लिख लेता हूँ जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप जल्दी जल्दी समझ जाए और मैं आपको जल्दी जल्दी बताता चलूँ तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। ठीक है, अब आप खुद बोलोगे तीनों सेंटेंस पढ़ने के बाद कि हमें अब Conditional सेंटेंस के सारे पार्ट आने लगे। ठीक है, एक बात और ध्यान रखना, यदि पोस्ट काल्पनिक हो, इस एग्जाम्पल में भी बताऊंगा, यदि पोस्ट काल्पनिक हो तो हमें कौन से किसका यूज़ करना है, एक वचन हो चाहे बहुवचन हो, पास्ट में वर का यूज़ करना है। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम इसके एग्जाम्पल की ओर। तो देखिए, हमने Conditional सेंटेंस सारे के सारे पढ़ लिए थे। अब वो पढ़ना कहाँ पे इम्प्लीमेंट होता है, ये सारे की सारे क्वेश्चन मैंने लिख रखे हैं जो ssc के एग्जाम में पूछे गए थे। तो देखिए, हम स्टार्टिंग करते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से कि इस टाइप में क्वेश्चन आते हैं और आपको यहाँ से अंदाज़ा भी हो जाएगा हमें कैसे सॉल्व करना है इन क्वेश्चन को, वहाँ से आप देख सकते हो। ठीक है, और आपको अपनी नोटबुक में भी, यदि आप नोटबुक बनाते जा रहे हो तो वहाँ पर भी आपको इन्हें नोट करना है, क्योंकि जब आपका रिवीजन का टाइम हो तो आपको ज़्यादा वीडियो ना देखना पड़े, एक बार आप अपने नोट्स देखो तो आपको हाल समझ में आ जाए। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिए, John will have told you the truth if you had asked him, no error. बताइए कौन से पार्ट में है और क्या एरर है। इस टाइम में एरर पूछे जाएंगे तो हमें बताना है कि कौन से पार्ट में एरर है और क्या एरर है। देखिए बताइए। अब देखिए, जैसे कि मैंने आपको बता दिया था, आपको हमें क्या याद रखना था, if had बराबर वुड have याद रखना था। यदि आपको कहीं if had दिख जाए तो if had के दूसरे वाले सेंटेंस में हमें क्या करना रहता है, वुड have करना रहता है। यदि तुमने ऐसा किया होता तो ऐसा होता। तो देखिए, if you had asked him, यदि तुमने उससे पूछा होता, मतलब पास्ट ऑफ पास्ट की बात हो रही है क्या, if you had, पहले ये वाली कंडीशन बनेगी ना इफ और व्हेन वाली, यदि तुमने उससे पूछा होता, मतलब कब पूछा होता, देखिए कब पूछा होता, पास्ट में पूछा होता, तो वह तुमसे तुम्हें बताता, तुम्हें तो वह तुम्हें सच बताता। क्या बताता, सच बताता, या सच बताएगा।
जब पास्ट में पूछोगे तो पास्ट की बात करेगा। तो यहाँ पे देखिए गलती है अपने पार्ट ए में, क्या होगा, विल के स्थान पर किसका यूज किया जाएगा, वुड का यूज किया जाएगा। एक बार और याद रख लीजिए, if had बराबर क्या होता है, would have. If had V3 बराबर would have V3, would have V3। हमें याद रखना है if had बराबर वुड have, ठीक है। तो इसमें अपने पार्ट ए में गलती है। अब बताइए सेकेंड नंबर में, after you will return from Chennai I will come from see you. यदि मैं चेन्नई से वापस लौटूंगा तो मैं क्या करूंगा, देखूंगा, तो मैं देखते हुए चलूंगा। बताइए क्या गलती है इसमें। अब आप मुझे बताइए, मैंने आपको Conditional sentence type first पढ़ रहे थे, आप वीडियो को पीछे करके देखिए, तब मैंने बताया था जब दो फ्यूचर एक्शन की बात की जाए, कौन से दो फ्यूचर एक्शन की बात की जाए तो until, unless, before, after, in case, if, when, as soon as, as long as, इनके बाद वाला सेंटेंस काय में रहता है अपना, प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है। और जो दूसरा सेंटेंस रहता है वो काय में रहता है अपना, फ्यूचर इंडेफिनिट में रहता है। तो देखिए आफ्टर आ रहा है, आफ्टर भी लिखवाया था मैंने, तो आफ्टर के बाद वाला सेंटेंस काय में होगा अपना, प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा, और दूसरा वाला सेंटेंस काय में होगा अपना, फ्यूचर इंडेफिनिट में होगा। तो देखिए यहाँ पर उन्होंने क्या गलती कर दी, आफ्टर के बाद वाला सेंटेंस भी उन्होंने फ्यूचर इंडेफिनिट में कर दिया। तो यहाँ पे क्या गलती है, अपने ए पार्ट में गलती है, आफ्टर you return का यूज होगा, ना कि आफ्टर you will return का। क्या हो जाएगा, यहाँ से विल हट जाएगा, ठीक है। After you return from Chennai I will come and see you, ठीक है। अब आ रहा है ना समझ में, आपकी मात्र 40 मिनट की क्लास में सारे की सारे Conditional sentence type cover हो रहे हैं ना। वही आप यदि 2 या 3 दिन लगा देते हैं तो इसमें प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे आपको घर पे बैठे सारे की सारा समझ में आ रहा होगा, और मैं गारंटी देता हूँ कि आप सबकी समझ में बैठ रहा होगा ये, ठीक है। अब बताइए, had you work hard you will have passed. अब बताइए, मैंने एक और बताइए कौन से पार्ट में क्या गलती है, ये भी आप बता दोगे आराम से। सारे के सारे मैंने अपने मन से नहीं बनाए हैं, ssc में आए हुए हैं, आप चेक कर सकते हो गूगल पर जाके, ठीक है। अब देखिए मैंने एक और रूल लिखवाया था, if had बराबर वुड have का लिखवाया था। तो देखिए ये वाला देखो, तो इसमें हैड यदि पहले कर देते हो, हैड सब्जेक्ट प्लस V3 आ जाती है। आप वीडियो पॉज करके फिर से देख सकते हो तो आपको और अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हैड सब्जेक्ट और वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म कर दी, तो लास्ट में क्या आएगा, जो सेकंड वाला सेंटेंस क्या होगा, वुड have से स्टार्ट होगा। तो देखिए यहाँ पे उन्होंने क्या कर दिया, वुड have के स्थान पर will have करके गलती दे दी। अब बस यहीं पे गलती हो जाएगी, क्या हो जाएगा, बिल को हटाना पड़ेगा और बिल के स्थान पे अपन को किसका यूज करना पड़ेगा, वुड का। देखिए if had बराबर वुड have कितनी बार पूछा जा रहा है, कैसे कैसे वेराइटियों में आके पूछा जा रहा है, ठीक है। और हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। मात्र 40 मिनट की क्लास में यदि आपके 2 से लेकर 3 क्वेश्चन में बनते हैं तो उसमें क्या बुराई है, ठीक है। अब बात करते हैं हैड you वाला समझ में आ गया। अब फोर्थ वाले में बताइए क्या है, I would accept the offer if he were you, क्या गलती है बताइए। वह तुम्हारा ऑफर एक्सेप्ट कर लेता यदि वह तुम होता तो।
बताइए। देखिए इसमें है कोई भी गलती नहीं है। अब देखिए ये वह तुम्हारा ऑफर एक्सेप्ट कर लेता, मतलब पास्ट की बात की जा रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वो रैंक कौन सी हो, इमेजिनरी हो, यदि काल्पनिक हो, काल्पनिक पोजीशन हो, जो बन नहीं सकता हो वो बनने की कोशिश कर रहा हो, तो देखो वह वो दूसरा इंसान, कोई दूसरा इंसान तो बन नहीं सकता, बन सकता है क्या? यदि मैं बोलूँ कि मैं तुम बन जाऊँ तो बन जाऊँगा क्या? मैं सोच सकता हूँ, कल्पना कर सकता हूँ, लेकिन असलियत में बन तो पाऊंगा ही नहीं, तो वो काल्पनिक वाली बात हो जाएगी। और जैसा कि मैंने बताया था, यदि पास्ट में कल्पना की बात की जा रही है, काल्पनिक चीज़ों की बात की जा रही है, एक सब्जेक्ट एक वचन हो तो भी वर का यूज़ किया जाएगा, बहुवचन हो तो भी वर का यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ पे देखो काल्पनिक बात की जा रही है, ही है तो भी अपन ने किसका यूज़ किया है, वर का यूज़ किया है। तो इसमें कोई भी गलती नहीं है, नो एरर है इस पार्ट में, ठीक है। अब फिफ्थ नंबर पे दिया है this letter will reach him before he left from Delhi. वह लेटर उस पर पहुंच जाएगा जब वो दिल्ली से लौटेगा, ठीक है। बताइए क्या गलती है इस पार्ट में? मैं हिंदी पे ज़्यादा जोर देने के लिए बोल रहा था, तो वह यहाँ पर चीज़ें फॉलो हो जाती हैं, ठीक है। तो अब आपको सेंटेंस देखना है, टेंस जो मैंने कराए थे ना वो अच्छे से देखना है, तो आपको जे अच्छे से, बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगी ये वाली बात। अब देखिए the train will not start until the guard will blow the whistle. Train जब तक स्टार्ट नहीं होगी जब तक कौन जो गार्ड है विस्टल नहीं बजाएगा। बताइए क्या गलती है? वही घिसी पिटी पिटी वाली हजार बार वो कितनी बार रिपीट हो रही है। जो दो फर्स्ट कंडीशन में बताया था, जब दो फ्यूचर एक्शन की बात की जाए, until, unless, as soon as, before, after, इसके बाद वाला सेंटेंस कायम रहता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है, और दूसरा वाला कायम रहता है फ्यूचर इंडेफिनिट में रहता है। तो देखिए अनटिल के बाद वाला सेंटेंस कायम होगा अपना, प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा, क्या हो जाएगा, बिल हट जाएगा और ब्लो में क्या हो जाएगा, ब्लोस हो जाएगा, blows the whistle, the train will not start until the guard blows the whistle, ठीक है, इतना हो जाएगा बस। आपको याद रखना है जो रूल था ना वो एक बार और अच्छे से पढ़ लीजिए, एक बार और वीडियो देख लीजिए तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसके बाद if I was he I would not accept this project, यदि मैं वह होता तो ये I would not accept this project, मैं उस प्रोजेक्ट को क्या नहीं करता, एक्सेप्ट नहीं करता। अब बताइए, फिर से बताइए, मैं तुम हो सकता हूँ क्या? नहीं हो सकता। काल्पनिक वाली बात है, जब काल्पनिक वाली बात है तो सब एक वचन हो तो भी हमें वर का यूज़ करना है, सिंगुलर हो तो भी एक वर का यूज़ करना है, प्लूरल हो तो भी वर का यूज़ करना है। तो देखिए यहाँ पे आई के साथ किसका यूज़ करना पड़ेगा, हमें वर का यूज़ करना पड़ेगा, वॉज का यूज़ नहीं होगा, किसका यूज़ होगा, वर का यूज़ होगा। फिर एट्थ नंबर वाले में देखिए, if she had seen the car coming she may not cross the road. क्या याद रखना है बताइए?
If had बराबर वुड have, में तो लगेगा ही नहीं, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, मे के स्थान पर किसका यूज कर देंगे, वुड have का यूज कर देंगे, वुड have, काम खत्म। मतलब पार्ट सी में गलती है, याद रखें ना। If had बराबर, एक बार और रिवाइज करा देता हूँ, if had बराबर वुड have. Zero Conditional तो यहाँ पे बात करती नहीं है, जीरो Conditional तो सिंपल बन ही जाता है, आपको पता रहता है, जो सार्वजनिक सत्य बात होती है। फर्स्ट कंडीशन में प्रेजेंट की बात होती है, ठीक है। और जैसे कि as soon as, as long as, before after, before after, इनके बाद वाला सेंटेंस कायम रहता है अपना प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहता है, और दूसरा वाला सेंटेंस कायम रहता है फ्यूचर इंडेफिनिट में रहता है। उसी प्रकार से पास्ट में बात की जाए तो पास्ट में वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है, मतलब पास्ट इंडेफिनिट और सेकंड वाला कायम रहता है। वुड will के स्थान पर किसका यूज कर देते हैं, वुड का यूज कर देते हैं, ठीक है। और यदि कंडीशन वो सब्जेक्ट कौन सा हो, काल्पनिक हो, सब्जेक्ट काल्पनिक होने की बात कर रहा हो, जैसे कि मैं राजा हो जाऊं, हो तो सकता नहीं हूँ, मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं 2 दिन बाद, तो 2 दिन बाद तो मैं बन नहीं सकता, तो वो कौन सी पोजीशन हो जाएगी, इमेजिनरी बातें हो जाएंगी। तो इसके लिए हमें एक वचन हो तो भी वर्ब का यूज़ करना है, बहुवचन हो तो भी वर्ब का यूज़ करना है। और थर्ड वाले में मैंने बताया था if had बराबर वुड have, आपको याद रखना है और कुछ याद नहीं रखना, आपके सारे के सारे सेंटेंस बनते चले जाएंगे और बन भी गए होंगे। आपने यदि अच्छे से वीडियो देखी होगी, एक बार में आपको समझ में आ गया होगा, तो सारे के सारे सेंटेंस बन भी रहे होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।